हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। हम आप लोगों के साथ जो शेयर करेंगे वो बिल्कुल यूनिक रेसिपी है। सब्ज़ी तो वही पुरानी है, लेकिन इसको हमने बनाया बहुत नए तरीके से है। आप लोग जब खाएँगे तो बहुत इसमें स्वाद आएगा और बहुत ही टेस्टी है खाने में और देखने में, दोनों में बहुत अच्छी लगती है ये। इसको हमने बिल्कुल नए तरीके से बनाया है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की जानकारी आप लोगों तक पहुंचती रहे। इसको हमने बहुत ही नए तरीके से बनाया है। इसको बनाना बहुत ही इजी है। चलिए करते हैं इसको बनाना, कैसे हमें इसको बनाना है। सबसे पहले हमने यहाँ पर कटहल लिया है। कटहल हमने अपनी फैमिली के अनुसार लिया है। आप भी अपनी फैमिली के अनुसार ले सकते हैं। ये कटहल है, कटहली नहीं है। आप देख सकते हैं इसके कोया बहुत बड़े बड़े हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको छीलने के लिए हमने यहाँ पर ऑयल लगाया है हाथों पे। ऑयल नहीं है तो आप लोग नींबू भी लगा सकते हैं। हमारे पास नींबू नहीं था, इसलिए हमने ऑयल लगाया है। ऑयल लगाने से क्या होता है कि हमारे हाथों में गोंद नहीं लगता है। इसमें गोंद बहुत ज़्यादा होता है, जिसे हम दूध कहते हैं। बहुत ही हाथों में चिपचिपाहट होने लगती है। इसको ऐसे ही हमें कट करना है। आप देख सकते हैं, ऐसे ही हमें इसके छिक्कल निकाल देने हैं। ऐसे ही हमें सारे कटहल को अच्छे से छील लेना है। आप देख सकते हैं हाथों में बिल्कुल तेल नहीं, तेल की वजह से बिल्कुल हाथों में गोंद नहीं लगा है। ऐसे ही हमें कटहल को अच्छे सील से छील लेना है। इसे सब सारी साइडों को साफ़ कर देना है, जिससे कि यह खाने में अच्छा लगेगा। ऐसे ही जो इसमें ठेठ निकलती है इसको भी हमें साफ़ कर देना है, इसको नहीं डालना है। ऐसे ही हमें इसको निकाल देते हैं। सारे कटहल को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। ये कटहल हमारा तो बहुत ही पसंदीदा सब्जी है। आप लोगों को कैसी लगे लगती है तो कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसे ही हमें पीसेज इसके बना लेने हैं। ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी पीसेज नहीं, मीडियम साइज़ की रख सकते हैं, चाहे तो बड़ी भी रख सकते हैं। हमको मीडियम साइज़ की पसंद है तो इसीलिए हम मीडियम साइज़ की रख रहे हैं। इसमें हमें बीज नहीं डालेंगे, बीज को हमें निकाल देना है, क्योंकि बीज डालेंगे तो हम छील कर ही डालेंगे। ऐसे ही बीज को हमें निकाल लेना है। इसके जो परत होती है इसको हम छीलने के बाद ही इसको डालेंगे इसमें। ऐसे ही हमें सारे कटहल के बीज निकाल कर एक साइड कर देना है। सारा कटहल ऐसे ही हमें कट कर लेना है। कटहल कट कर हमारा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इसके बीज हमने निकाल कर पहले ही अलग रख दिए थे। अब उनको हम छीलेंगे। सारे कटहल को अच्छे से छीलने के बाद अब हम बीजों को भी छील लेंगे। ऐसे ही हमें बीज छील लेना है। बीज छीलने से ये होता है कि कटहल की के बीज जो होते हैं उनके परत बहुत मोटी होती है, इसीलिए इसमें मसाला अच्छे से भिद नहीं पाता है, तो खाने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। छीलते खाते वक्त छीलना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो इसको हम निकाल देंगे, आसानी से इसके बीज निकल जाएंगे और आराम से खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी खाने वक्त। इसकी परत को हमें निकाल देना है। इसमें बहुत अच्छे से मसाला अंदर तक अब्जॉर्ब कर लेता है। बहुत खाने में टेस्टी इसके बीज लगते हैं। आप लोगों को कैसे लगते हैं तो ज़रूर बताइएगा।
हमको तो बहुत अच्छे लगते हैं कटहल के बीज। किसी दिन हम कटहल के भी बीजों की भी रेसिपी डालेंगे। आप देख सकते हैं सारे बीज छिलकर रेडी हो चुके हैं। अच्छे से इनको हम वॉश करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा मसाला, हमने यहाँ पर दो बड़े प्याज लिए हैं, एक आड़ी बड़ी लहसुन के लिए है। इसको हमने छील कर अच्छे से मसाला बनाना है। पेस्ट हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर एक छोटा चम्मच है, जो जिससे हम खाना खाते हैं वही चम्मच से हमने मसाला लिया है। हल्दी पाउडर, यहाँ पर आधा चम्मच मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर हमें अपने अपने स्वाद अनुसार ही लेनी है। यहाँ पर हमने धनिया लिया है, धनिया थोड़ा ज़्यादा लेंगे, आधा चम्मच और डाल लिया। इसको हम पेस्ट बनाने के लिए रख देंगे। जब तक कि ये मक्की की तैयारी कर रहे हैं तब तक कि ये मसाला अच्छे से फूल जाए। अब हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, हमें कढ़ाई का कटहल अच्छा लगता है। आप भगोने और कुकर में भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पर खड़े मसाला का यूज़ किया है, एक लौंग डाली है, तेज़पत्र। इनको अच्छे ब्राउन होने तक हमें ब्राउन होने तक इनको अच्छे से भून लेना है। मसाला हमारे भून कर रेडी हो गए। अब इसको हम हल्दी डाल देंगे। सारे मसाले इसमें डालकर अच्छे से इनको ब्राउन होने तक भूनेंगे। नमक हमने यहाँ पर एक चम्मच लिया है, अपने अनुसार आप लोग ले सकते हैं। हमको यहाँ एक ही चम्मच नमक लिया है हमने। ऐसे ही अच्छे से मसालों को हमें चलाते रहना है। अब देख सकते हैं मसाला अच्छे भुनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें तेल बिल्कुल छूट आया, आप देख सकते हैं तेल अलग हो गया, हल्दी अलग हो गई है। ऐसे ही हमें इसमें एक चम्मच बेसन डालना है, बहुत ज़्यादा बेसन नहीं, हमें एक ही चम्मच बेसन लेना है। इससे इसमें बहुत अच्छी ग्रेवी आएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, क्योंकि हमने इसको अलग तरीके से बनाया है। ऐसे भी आप अपने घर पर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब मसाले अच्छे भूनकर रेडी हो चुके हैं। अब हम कटहल को इसी में डालेंगे। इसे अच्छे से मिलाते हुए दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही हमें चलाते रहना है, जिससे कि इसमें मसाले अच्छे से मिल जाएं। आप देख सकते हैं इस मसाले अच्छे से इसमें मिल गए हैं। अब इसमें हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं, थोड़ा एक कटोरी हमने पानी यहाँ पे लिया है। आप अपनी आवश्यकता अनुसार पानी ले सकते हैं। ऐसे ही अच्छे से मिलाते हुए हमें एक से दो मिनट के लिए इसे ढककर रख देना है। फिर हम दोबारा से बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। अब आप देख सकते हैं इसको हमने चलाया है, ये अच्छे से खूब अच्छे से इसमें कलरफुल आया है। और इसको हम अब हमारी ये रेसिपी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही ग्रेवी और बहुत ही टेस्टी देखने में लग रहा है। इसमें हमें थोड़ा धनिया ऐड कर देना है। गैस को हमें बंद कर देना है। बहुत ज़्यादातर देर तक इसको नहीं चलाना है, क्योंकि अब सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा गरम मसाला लिया है, क्योंकि गर्मी की सीज़न है, हमें ज़्यादा गरम मसाला नहीं लेते हैं हम। अगर आप लोगों को ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा ले सकते हैं, हमको बहुत ज़्यादा मसाले नहीं पसंद हैं, इसलिए हमने बहुत थोड़ा मसाला लिया है। अब इसको हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी और देखने में बहुत ही ग्रेवी और कलरफुल है हमारा कटहल। कटहल हमको बहुत ही पसंद है। आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। हमारा पूरा वीडियो अब इसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। हमने यहाँ पर रोटी के साथ लिया है। आप चाहें तो पूड़ी, चावल, पराठा आनी जिसके साथ आपको लोगों को पसंद है उसके साथ ले सकते हैं। आप देख सकते हैं एक बहुत ही ग्रेवी और बहुत ही टेस्टी है। हमारा पूरा वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.